हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Sarv Knowledge में। दोस्तों आज के इस वीडियो में व्हाट्सएप के एक रिलेटेड कुछ ऐसे टिप्स लेकर आया हूं। ये ट्रिक आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी, साथ ही में एक ये ट्रिक काफ़ी ज़्यादा काम आएगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप सभी को बताऊंगा कौन सी ट्रिक है। इस ट्रिक के ट्रिक जिन्हें आप यूज़ कर सकते हैं, इन्हीं ट्रिक के बारे में इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो की तरफ। मैं हूं शिवम और आप देख रहे हैं अपने YouTube channel Sarv Knowledge पर एक नई वीडियो के साथ। हम चलते हैं अपने व्हाट्सएप में। तो दोस्तों इस लिस्ट में हमारी पहली ट्रिक है। इस ट्रिक को यूज करने के लिए सिंपली हमें अपने व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है और उसके बाद दोस्तों इस ट्रिक की मदद से शॉर्ट कट में चैटिंग कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आपने देखा होगा, जब भी हम किसी के साथ चैटिंग करते हैं तो यहाँ पर मैसेज वगैरह यहाँ पर टाइप करना होता है। इसके बाद सेंड बटन पर क्लिक करते हैं। हम आपको बताएंगे कि आप अपने कीबोर्ड से ही मैसेज सेंड कर सकते हैं इस वीडियो में। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, यहाँ से इस, इस, इस कीबोर्ड में भी आप सेंड बटन बना सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। सिंपली हम बैक जाएंगे दोस्तों, अपने सेटिंग को ओपन कर लेंगे और ये देखिए चैट का ऑप्शन है। यहाँ पर इंटर सेंड, इंटर बटन को ऑन कर लेंगे। उसके बाद देखिए मैजिक दोस्तों, ये देखिए एंटर बटन ही सेंड बटन हो गया है। तो दोस्तों हम किसी को भी मैसेज कर सकते हैं, जैसे कि ये देखिए। तो यहाँ पर कीबोर्ड में ही सेंड का बटन बन जाएगा, तो किसी को भी मैसेज सेंड करने में आसानी होगी। तो चलते हैं फ्रेंड्स अपने दूसरे ट्रिक की ओर। तो दूसरी ट्रिक भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। इस ट्रिक में व्हाट्सएप पर आने वाली सभी मीडिया फ़ोटोज़ और वीडियो हाइड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने। व्हाट्सएप पर आने वाले सभी मीडिया फ़ोटो और वीडियो को हाइड कैसे कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को चलेंगे हम अपने सेटिंग में और यहाँ से चैट पे क्लिक करेंगे।
यहाँ आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मीडिया विजिबिलिटी, इसको हमें ऑफ कर देना है और सिंपली दोस्तों हमें बैक जाना है और व्हाट्सएप पर आने वाले सारी फ़ोटोज़ वीडियो सब गैलरी में नहीं दिखेगी, अब एक प्राइवेट स्थान पर दिखेगी। तो इसके लिए करना क्या है, तो सिंपली दोस्तों हम बात करते हैं तीसरी ट्रिक की। तो तीसरे ट्रिक में तीसरा ट्रिक है, हम जाएंगे अपने सेटिंग में, सेटिंग को ओपन करेंगे, यहाँ अकाउंट सेटिंग में जाएंगे। यहाँ आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक रिक्वेस्ट अकाउंट इन्फो। यहाँ से हम दोस्तों रिक्वेस्ट रिपोर्ट, इसका मतलब है दोस्तों इस ट्रिक की मदद से व्हाट्सएप की एक रिपोर्ट मंगवा सकते हैं कि आप जैसे कि आप कौन-कौन से ग्रुप में जुड़े हैं, कौन-कौन से व्हाट्सएप की प्रोफाइल है और कौन-कौन सी सेटिंग है की है आपने। दोस्तों इसकी रिपोर्ट मंगवा सकते हैं। इसमें दोस्तों तीन से सात, सात दिन का टाइम लग सकता है इसका रिपोर्ट मंगवाने में। इस ऑप्शन का यूज करके अपनी एक रिपोर्ट भी बना सकते हैं जो हम अपने अकाउंट की जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों चलते हैं हम अपने चौथे ट्रिक की तरफ। ये ट्रिक भी का, काफ़ी ज़्यादा आपको पसंद आएगी दोस्तों, बहुत ही शानदार ट्रिक है ये। जैसे कि आप देख रहे हैं, किसी भी फ़ोटो को हम एक, एक ही, एक ही जगह रख सकते हैं। जैसे कि स्टार, इसे हम दबाए रखेंगे, उसके बाद इसे हम दोस्तों यहाँ से स्टार कर सकते हैं। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, इसका मैजिक, बैक जाएंगे, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। ये देखिए दोस्तों, ये एक फ़ाइल में ही रहेगा। जैसे जितने भी इमेज को आप या वीडियो को स्टार करेंगे, ये सब एक फ़ाइल में ही रहेगा, स्टार फाइल में। यहाँ पर सारी इमेज आपको शो होगी स्टार करने के बाद।
इस ट्रिक की मदद से आप अपने फ़ोटो या वीडियो को स्टार कर सकते हैं, जैसे कि ग्रुप में रख सकते हैं। एक तो गाइज़ हम बढ़ते हैं अपने चौथी ट्रिक की ओर, जो गाइज़ ये पांचवी और आखिरी ट्रिक है। दोस्तों ये ट्रिक काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी आप लोगों को और काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, बहुत सार बहुत बार ऐसा होता है कि आपको अपने नंबर को बदलना पड़ता है और एक एक करके कॉन्ट्रैक्ट को भी बताना पड़ता है कि मैंने नंबर चेंज कर लिया है। लेकिन दोस्तों व्हाट्सएप में एक ऐसा फीचर अवेलेबल है जो एक ही क्लिक में सबको पता चल जाएगा कि आपने नंबर चेंज कर लिया है। तो चलते हैं वो ट्रिक की तरफ। तो हम जाएंगे अपने सेटिंग को ओपन करेंगे फ्रेंड्स, और यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट का। इसमें आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा चेंज नंबर। यहाँ पर क्लिक करेंगे सिंपली दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर हम अपना ओल्ड नंबर डालेंगे और यहाँ पर न्यू नंबर डालेंगे, जो आपको चेंज करके फिर दोबारा न्यू नंबर रखना है। उसके बाद सिंपली दोस्तों नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद आपको सबमिट कर देना है, फिर आपका नंबर चेंज हो जाएगा। और नंबर चेंज हो जाने के बाद एक ही क्लिक में सबको पता चल जाएगा कि नंबर आपका चेंज हो चुका है। तो I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक एक सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप पर सबसे पहले पहुंचे। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, चलते हैं, फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में। तो जय हिंद दोस्तों।